डिलीवरी के बाद जैसे ही फीडिंग के लिए हम प्रयास करते हैं तो वहाँ पर कभी कभी देखते हैं कि मिल्क सिक्रेशन बहुत ही कम है या बिल्कुल नहीं होता है, तो ऐसे में क्या करें। तो मेरे वीडियोस के नीचे बहुत सारे कमेंट आ रही थी कि आप अभी से ही कुछ ऐसी चीज़ें बता दीजिए जैसे वहाँ पर जैसे डिलीवरी हो तुरंत ही breast milk अच्छे से आता रहे और बच्चा वहाँ पर पहले ही दिन से breast milk का ही उपयोग करे, फार्मूला फीड हमें कभी ना खिलाना पड़े उसको। तो उसके लिए प्रेगनेंसी के दौरान क्या करना चाहिए और यदि डिलीवरी के बाद दूध कम आ रहा है तो डाइट में क्या क्या चेंजेस करें। कुछ ऐसी टिप्स है जो यदि आप वहाँ पर स्पेसिफिक मसाज है, कुछ ऐसी टिप्स है जो यदि आप फॉलो करेंगे तो वहाँ पर दूध की सिक्रेशन अच्छे से होगी। होम्योपैथिक मेडिसिन है जो यदि आपको बिल्कुल भी दूध नहीं आ रहा है तो अच्छे से दूध आने लगेगा और इतना ज़्यादा दूध आएगा कि बच्चा वहाँ पर अच्छे से सिर्फ और सिर्फ उसी के ऊपर फार्मूला फूड उसको कभी नहीं देना पड़ेगा। तो इस तरह से breast milk को बढ़ाए रखने के लिए, बनाए रखने के लिए क्या क्या चीज़ें खानी है, क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी है और कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन लेनी है, उसी चीज़ की डिस्कशन इस video में हम करने वाले हैं। फ्रेंड, मैं dr priyanka yadav यहाँ पर ये सारी गाइडेंस आपको देने वाली हूँ, तो video आखिर तक देखते रहेगा और यदि video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। Garbh Guru को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं मिल्क सिक्रेशन बढ़ाने के लिए क्या क्या चीज़ें की जाए। यदि स्टार्टिंग में दूध बहुत ही कम आ रहा है तो उसका एक रीज़न ये हो सकता है कि बच्चा अच्छे से वहाँ पे सक नहीं कर रहा है। यदि लेचिंग अच्छे से नहीं होगी तो जो दूध की नलियाँ खुलनी चाहिए वो नहीं खुलेगी और उसके अनुसार वहाँ पे दूध की जो सिक्रेशन है वो कम आएगा। तो बच्चे की पकड़ भी कैसी है, बच्चा किस तरह से फीड कर रहा है, कितने टाइम दिन में फीड करा रहे हैं और एक टाइम पे कितने समय तक बच्चा वहाँ पर लेच कर रहा है, कितने समय तक बच्चा वहाँ से दूध पी रहा है। हर दो तीन घंटे में बच्चा 20 मिनट से लेकर आधे घंटे तक का समय देता है, तब जाके उसका वहाँ पर एक फीडिंग कंप्लीट होता है और वो इसी तरह से हर दो तीन घंटे में दो तीन घंटे में करता रहता है फीडिंग। तो बहुत सारी चीज़ों के ऊपर डिपेंड रहता है आपका दूध का सिक्रेशन, दूध की सप्लाई कैसी है। यदि आपका वहाँ पर दूध सिक्रेशन बहुत ज़्यादा है या हम ऐसे बोले कि एक बार बच्चा ले रहा है लेकिन वो अच्छे से ले नहीं रहा है, थोड़ा सा लेके सो जाता है बच्चा, तो दूध अंदर भरा रहेगा, ओके, खाली नहीं होगी आपकी ब्रेस्ट। तो उसके अनुसार क्या होगा कि आपके ब्रेन को ये संदेशा मिलेगा कि दूध ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बन रहा है तो थोड़ा सा कम बनाओ, तो उसके चलते वहाँ पर दूध कम बनने लगेगा। तो इस तरह से यदि बच्चा अच्छे से खा नहीं रहा है या बच्चा अच्छे से ले नहीं रहा है और दूध पूरा वहाँ पे खाली नहीं हो रहा है तो दूध सिक्रेशन कम हो जाएगा। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि वहाँ पर बच्चा अच्छे से फीड कर रहा है और नहीं उसको लेना नहीं आता है या अच्छे से वो फीड नहीं कर रहा है तो आप ब्रेस्ट पंप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्रेस्ट पंप की मदद से आप जो दूध है उसको निकाल सकते हैं और उस, उसको आप बच्चे को दीजिए। दूध नहीं आ रहा है तो उसका मतलब डायरेक्ट ये नहीं कि आप फार्मूला फीड के ऊपर चले जाओ या गाय का दूध पिलाओ। इनिशियली गाय का दूध पिलाने से दिक्कत आती है, तो वो क्या आती है वो आगे हम डिस्कस करेंगे। तो इनिशियली आप उसको ऐसा नहीं कि दूध नहीं आ रहा है तो तुरंत ही आप दूसरे वे में शिफ्ट हो जाओ और वहाँ पर आप बच्चे को अपना दूध ना दो। तो इस तरह से आप ब्रेस्ट पंप का सहारा ले सकते हैं, जिससे दूध निकाल के वो ही दे सकते हैं, तो उससे स्टिमुलेट भी होगा और खाली भी अच्छे से हो जाएगा, तो अच्छे से दूध आता रहेगा। और यदि पहले दिन से आपके अंदर दूध की सप्लाई अच्छी मात्रा में है तो बच्चा अच्छे से ले रहा है तो ऊपर से उसको कुछ और पानी तक भी देने की ज़रूरत नहीं और कुछ ना दीजिए। दूसरे यदि नहीं आ रहा है दूध अच्छे से तो क्या करें, तो मसाज कीजिए ब्रेस्ट को। मसाज आप कोकोनट ऑयल ले सकते हैं या बादाम का तेल ले सकते हैं, कोई भी ऑयल लेकर आपको इस तरह से क्लॉकवाइज में और एंटी क्लॉकवाइज में इस तरह से मसाज करते रहना है। ओके, इस तरह से मसाज करने से अंदर की नलियाँ खुल जाएगी, ब्लड फ्लो वहाँ पे बढ़ेगा, दूध की सिक्रेशन अच्छे से आएगी। दूसरा, कुछ ऐसे फूड है जो लेने से वहाँ पर दूध की सप्लाई बनी रहती है या फिर बढ़ जाती है, तो वो कौन कौन से फूड है? सबसे पहला कोकोनट। कोकोनट लेने से दूध की सप्लाई अच्छे से बनती है। कोकोनट आप पाउडर ले सकते हैं, कोकोनट ऑयल खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं, कोकोनट की आप बर्फ़ी बना सकते हैं, या फिर आप ऐसे रो कोकोनट मिलते हैं बाजू में ड्राई फ्रूट की दुकान पे मिलेंगे, वो ऐसे ही खा सकते हैं। तो कोकोनट लेने से वहाँ पर दूध की सप्लाई अच्छी बनी रहती। हमारे गुजरात में कोकोनट के लड्डू बना के देते हैं, या फिर जो गोंद के लड्डू होते हैं उसके अंदर कोकोनट बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं। डेली सुबह में उसको कोकोनट स्पेशल और सूखा कोकोनट मिलता है तो उसको देते हैं वो। तो इस तरह से दूध बहुत ही अच्छी तरह से बढ़ेगा और वो थिक भी होगा, उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी तरह से बढ़ती है। तो कोकोनट आपको ऐड करना है। दूसरी चीज़ है मेथी। मेथी क्यों खानी है? मेथी के लड्डू बनाते हैं, मेथी का पानी देते हैं, मेथी की सब्जी बना के देते हैं, या फिर मेथी ऐसे भिगो के सुबह में खिला देते हैं। तो मेथी क्यों देते हैं? मेथी के अंदर ऐसे द्रव्य है जो दूध की मात्रा भी बढ़ाएगा और उसकी क्वालिटी भी मेंटेन करेगा। और दूसरी चीज़, मेथी लेनी तो कितनी लेनी चाहिए? एक ही मेथी का लड्डू लेना चाहिए या फिर एक या दो टेबल स्पून आपको डेली की लेनी चाहिए, उससे ज़्यादा मेथी आपको डेली की नहीं लेनी है। दूसरा जो सुपर फूड है वो है सेपू। सेपू यानी कि सवा। तो सवा का पानी पी सकते हैं, या फिर उसकी भाजी बना सकते हैं, या फिर आप उसको मुखवास में सीड्स खा सकते हैं। दूसरा, उसके साथ साथ अजवाइन भी ऐड करते हैं मुखवास में, तो सेपू और अजवाइन का मुखवास होता है, बहुत ही अच्छे से बढ़ाता है दूध की सप्लाई, आप वो भी ले सकते हैं। दूसरा जो सुपर फूड है वो है पॉपी सीड यानी कि खसखस। खसखस के बीज खाने से दूध की सप्लाई अच्छे से बनी रहती है। तो खसखस के लड्डू बना सकते हैं, या फिर जो आप जो सब्जी बनाते हैं उसके अंदर डाल सकते हैं, या फिर उसका पानी भी पी सकते हैं। एक और इस तरह से सुपर फूड है वो है लड्डू, गोंद के लड्डू। स्पेसिफिक हर एक घर में मम्मी लोग बनाते हैं गोंद के लड्डू या फिर डिलीवरी के लड्डू, जो आपके नाम वहाँ पर हो। तो गोंद के लड्डू खाने से वहाँ पर दूध की सप्लाई भी अच्छे से बनेगी और यूट्रस जो है वो पहले बैक टू नॉर्मल पोजीशन में आ जाएगा। जो प्री प्रेगनेंसी यूट्रस होता है वो फिर से आने में गोंद के लड्डू हेल्प करता है। ब्लड फ्लो को वहाँ पर मेंटेन करने में गोंद के लड्डू हेल्प करता है। तो गोंद के लड्डू आपको कंपलसरी डेली के दो खाने ही है और वो एनर्जी बूस्टर की तरह काम करेगा।
फीडिंग के दौरान आपको एनर्जी ज़्यादा चाहिए होगी, तो जैसे आप थोड़ा सा वीक फील करें, एक लड्डू खा लो, तुरंत ही एनर्जी आ जाएगी। तो आप उसको गोंद के लड्डू डेली के चार या पाँच जिस तरह से आप खाना चाहे खा सकते हैं। गोंद के लड्डू खाने से बैक केक की दिक्कत भी नहीं रहेगी। तो गोंद डिलीवरी के बाद जितना खा सके आप खाओ, वहाँ पे आपको कभी भी बैक एक या फिर बोन एक या फिर आपको दूध कम आना या फिर ब्लीडिंग ज़्यादा होना या फिर वेट गेन हो जाना। डिलीवरी के दौरान हमारे यहाँ एक महीने में 10 से 12 किलो वेट लूज़ हो जाता है। मेरा खुद का 15 किलो वेट लूज़ मैंने डेढ़ महीने में किया था। क्यों? क्योंकि डाइट इस तरह से डिज़ाइन करते हैं सारा। यदि आप भी वो डाइट चाहते हैं तो एक video, इस video के कमेंट बॉक्स में कमेंट रखो कि डिलीवरी के बाद मुझे फुल डाइट चाहिए जिससे वेट लॉस बहुत अच्छे से हो। हम आपके लिए एक वो video स्पेशल बना देंगे जो हम हमने खुद ने वो इस्तेमाल किया था और एक ही एक महीने में, डेढ़ महीने में हमने वहाँ पर पंद्रह के जी वेट लॉस किया था। इसी तरह से एक और सुपर फूड है, वो है मोरिंगा। मोरिंगा पाउडर आप ले सकते हैं। मोरिंगा यानी कि ड्रम स्टिक, ड्रम स्टिक का जो लीव्स होती है उसके पाउडर आप ले सकते हैं। ड्रम स्टिक के आप दाल में डाल सकते हैं, उसकी सब्जी बना सकते हैं या फिर ड्रम स्टिक का पाउडर बना सकते हैं। और ये दोनों पाउडर आप सब्जी वगैरह में, रोटी वगैरह में डाल के खा सकते हैं। वो प्रोटीन के लिए, कैल्शियम के लिए बहुत ही अच्छा सोर्स है और आपको प्रेगनेंसी के दौरान आपके और आपके बच्चे दोनों के बोन हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छे से काम करता है। दूसरी एक चीज़ जो आपको खानी चाहिए वो है बाजरा। बाजरा खाने से भी दूध की सप्लाई अच्छी बनी रहती है, एनर्जी बनी रहती है और वेट लॉस भी आपका कराएगा। दूसरा सुपर फूड है फेनल सीड्स। फेनल खाने से, से फेनल यानी कि सौंफ, सौंफ खाने से आपको वहाँ पे ठंडक भी रहेगी और दूध की सप्लाई भी बढ़ेगी। तो ये इतने सारे सुपर फूड ऐसे हैं जो खाने से दूध सप्लाई बढ़ती है और दूध की क्वालिटी भी अच्छी रहती है। ये हमारे यहाँ प्रचलित फूड है जो जनरली बहुत ज़्यादा लोग खाते हैं, लेकिन आपके यहाँ पे कोई ऐसे फूड हो जो खाने से दूध सप्लाई बढ़ती है तो कमेंट में ज़रूर से बताएं ताकि और लोगों को भी हेल्प हो। और भी कोई क्वेरी हो और भी आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं या फिर इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टा पे क्यू एन ए लाइव सेशंस होते रहते हैं, जल्दी से आंसर मिल जाएंगे। video कैसा लगे वो कमेंट में बोलना मत भूलना और video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर करना भी नहीं भूलना है। अभी तक जो Subscribe नहीं किया है Garbh Guru तो कर लीजिए क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलो फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे नए वीडियोस के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.